अगर दोस्तों आपका भी खाता जो है H D F C bank या आई सी आई सी बैंक या तो पंजाब नेशनल बैंक या तो एस बी आई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपका खाता ओपन है, तो दोस्तों इन सभी बैंकों में आपको अपने खाते में जो है न्यूनतम बैलेंस आपको मेंटेन करना होगा। अगर आप अपने खाते में जो है न्यूनतम बैलेंस को मेंटेन नहीं करते तो इसमें आपको यहाँ पे बैंक के द्वारा यहाँ पे चार्जेस भी काटा जा सकता है। हालांकि इसका जो भी बैलेंस मेंटेन करना होता है वो आपको यहाँ पे शहरों पे आपको डिपेंड करता है, यानी मेट्रो सिटी में अगर आप रहते हैं तो इसमें आपको यहाँ पे ज़्यादा कुछ आपको बैलेंस को मेंटेन करना पड़ेगा। वही आप अगर शहरी क्षेत्र से रहते हैं तो इसमें आपको यहाँ पे थोड़ा उससे कम करना पड़ेगा। वही अगर आप यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो इसमें आपको सबसे लो मेंटेन आपको बैलेंस करना पड़ेगा। अगर आप बैलेंस को मेंटेन नहीं करते तो आपको यहाँ पे बैंक के द्वारा यहाँ पे चार्जेस भी काटा जा सकता है। तो मैं आपको बताऊंगा कि इन सभी बैंकों में जो है आपको यहाँ पे कितना कितना आपको बैलेंस को मेंटेन करना है, आपको शहरी क्षेत्र में कितना मेंटेन करना है, ग्रामीण क्षेत्र में कितना मेंटेन करना है, और अगर आप यहाँ पे मेट्रो सिटी से आते हैं इसमें आपको यहाँ पे कितना मेंटेन करना है, सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बस आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को प्लीज लाइक कर देना, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप इस प्रकार से और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटा प्रेस कर लेना है, ताकि आपको आगे भी इस प्रकार के डेली आपको वीडियो मिलते रहेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। हालांकि दोस्तों कई सारे ऐसे प्राइवेट बैंक भी है और यहाँ पे सरकारी बैंक भी है जिसमें कि आप खाता को ओपन करते हैं तो इसमें आपको यहाँ पे न्यूनतम बैलेंस आपको मेंटेन करना पड़ता है। अगर आप यहाँ पे जो है न्यूनतम बैलेंस को मेंटेन नहीं करते तो इसमें आपको यहाँ पे अच्छा खासा आपको यहाँ पे पेनल्टी देना पड़ सकता है। यानी मैं सीधा सीधा बताऊँ तो आपके खाते से जो पैसा कट किया जाता है। तो बहुत सारे ऐसे सरकारी बैंक में जिसमें कि खाता ओपन करते हैं तो इसमें आपको यहाँ पे मेंटेन करना पड़ता है, और प्राइवेट बैंक में तो मैं नाइन्टी परसेंट मानो तो यहाँ पे प्राइवेट बैंक में जो भी होते हैं उसमें नाइन्टी परसेंट आपको यहाँ पे जो ऐसे बैंक है जिसमें कि आपको यहाँ पे पैसे को मेंटेन करना होता है। तो मैं आपको बताऊंगा कि आप शहरी क्षेत्र से हैं तो इसमें आपको यहाँ पे कितना मेंटेन करना है, वही अगर आप यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं इसमें आपको यहाँ पे कितना मेंटेन करना है, वही अगर आप यहाँ पे मेट्रो सिटी से हैं तो इसमें आपको यहाँ पे कितना मेंटेन करना पड़ता है। तो वैसे तो यहाँ पे मैं चार बैंक का नाम लिया हूँ, जिसमें कि फर्स्ट बैंक है H D F C, I C I C, Punjab national bank और यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो मैं इन चारों बैंक में आपको बताऊंगा कि कौन कौन से सिटी में आपको यहाँ पे कौन कौन से एरिया में आपको यहाँ पे कितना बैलेंस आपको मेंटेन करना पड़ता है। तो सबसे पहले तो मैं बात करूँ यहाँ पे H D F C bank की। यह जो बैंक है प्राइवेट सेक्टर का यहाँ पे मुख्य यानी सबसे बड़ा बैंक है, ठीक है। अगर आपका खाता इस बैंक में जो है मेट्रो सिटी में अगर आप ओपन किए हैं तो इसमें आपको यहाँ पे मिनिमम आपको यहाँ पे दस हजार रुपये का आपको मेंटेन करना पड़ेगा, यानी आपको अपने खाते में जो है दस हजार रुपये आपको रखना होगा। अगर आप यहाँ पे दस हजार रुपये नहीं रखते हैं, अगर आपका खाता मेट्रो सिटी में ओपन है तो इसमें आपको यहाँ पे पेनल्टी देना पड़ सकता है। वही आप यहाँ पे शहरी क्षेत्र में आपका यहाँ पे खाता ओपन हुआ है तो इसमें आपको यहाँ पे मिनिमम बैलेंस आपको पाँच हज़ार रखना होगा, ठीक है। वही अगर आप यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं, जो कि आप ग्रामीण क्षेत्र में इस खाते को ओपन किए हैं, तो इसमें आपको यहाँ पे मिनिमम बैलेंस ढाई हज़ार आपको यहाँ पे रखना पड़ेगा। तो हो सकता है आपके एरिया में जो थोड़ा कुछ डिफरेंस हो, ठीक है, यानी दस हज़ार, ग्यारह हज़ार या बारह हज़ार हो, लेकिन ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं होगा। यानी आप मेट्रो सिटी में आपको यहाँ पे दस हज़ार रुपये मेंटेन करना पड़ेगा H D F C bank के लिए। वही आप शहरी क्षेत्र से अपने खाता को ओपन किया तो इसमें पाँच हज़ार और ग्रामीण क्षेत्र से अपने खाता को ओपन किया तो इसमें दो हज़ार पाँच सौ रुपये आपको यहाँ पे मेंटेन करना पड़ेगा।
तो ये तो होता है यहाँ पे H D F C bank के यहाँ पे मेंटेन करने के बारे में। तो दूसरा जो बैंक है मेरा आई सी आई सी बैंक है, ये भी एक बैंक प्राइवेट सेक्टर का ही बैंक है, ठीक है। ये भी बैंक का इसका काफ़ी ज़्यादा ऐसा फीचर है जो कि यहाँ पे बहुत सारे इसमें फीचर्स मिल जाते हैं प्राइवेट बैंक में भी, और इसमें भी आपको यहाँ पे जो बैलेंस को मेंटेन करना पड़ता है। तो मैं बात करूँ तो सबसे पहले इस बैंक में अगर आप यहाँ पे खाते को ओपन करते हैं, वही आप मेट्रो सिटी में आप ओपन करते हैं तो इसमें आपको यहाँ पे जो है दस हज़ार रुपये को आपको मेंटेन करना पड़ेगा, ठीक है। यानी मेट्रो सिटी में अगर आपने आई सी आई सी बैंक में खाता ओपन किया है तो इसमें आपको यहाँ पे दस हज़ार रुपये आपको मेंटेन करना पड़ेगा। वही आप शहरी क्षेत्र से खाते को ओपन किए तो इसमें आपको यहाँ पे पाँच हज़ार, वही अगर आप यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र से खाते को ओपन किए तो इसमें आपको यहाँ पे दो हज़ार रुपये मेंटेन करना पड़ेगा। तो ये आपको यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक में इतना बैलेंस आपको मेंटेन करना पड़ता है। ग्रामीण क्षेत्र के लिए दो हज़ार, शहरी क्षेत्र के लिए पाँच हज़ार और मेट्रो सिटी के लिए आपको दस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे मेंटेन करना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे खाते में जो है बैलेंस को मेंटेन नहीं करते तो इसमें आपको यहाँ पे छः परसेंट का यानी पाँच सौ रुपये आपको यहाँ पे पेनल्टी देना पड़ सकता है। यानी मैं आपको सीधा सीधा बताऊँ तो आप अपने खाते में जो पैसे को नहीं रखते हैं तो इसमें आपको यहाँ पे छः परसेंट का ब्याज या तो पाँच सौ रुपये आपको पेनल्टी में आपको देना पड़ेगा, ठीक है। और तीसरा जो बैंक है पंजाब नेशनल बैंक, ये भी बैंक एक बहुत ही बढ़िया बैंक है, इसमें भी आपको यहाँ पे अच्छा खासा फीचर्स मिल जाता है। अगर आपने खाता को जो है इस बैंक में ओपन किया है तो इसमें आपको यहाँ पे कितना मेंटेन करना पड़ेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। तो आपने जो है अगर पंजाब नेशनल बैंक में जो है मेट्रो सिटी है तो शहरी क्षेत्र से आप यहाँ पे खाता को ओपन किया है तो इसमें आपको यहाँ पे जो है बचत खाता धारकों के तिमाही आधार पे आपको यहाँ पे बीस हज़ार रुपये आपको अनिवार्य रखना होता है, ठीक है। वही अगर आप यहाँ पे छोटे शहरों से अपने खाता को ओपन किया है तो इसमें आपको यहाँ पे एक हज़ार या तो आपको पाँच सौ रुपये आपको यहाँ पे मेंटेन करना पड़ता है। यानी मैं आपको सीधा सीधा बताऊँ तो इसमें अगर आप यहाँ पे शहरी क्षेत्र से नहीं है, मेट्रो सिटी से है, तो इसमें आपको यहाँ पे मिनिमम जो है बीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे रखना होगा। वही आप छोटे शहरों से आते हैं इसमें आपको एक हज़ार या तो पाँच सौ रुपये आपको यहाँ पे जो है मेंटेन करना पड़ेगा, ठीक है। आपके एरिया में हो सकता है कुछ अलग अलग हो, ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं होगा। अगर आप इसमें भी बैलेंस को मेंटेन नहीं करते तो इसमें आपको यहाँ पे अच्छा खासा आपको ब्याज देना पड़ेगा, यानी तो पेनल्टी देना पड़ सकता है। और चौथा जो बैंक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी एस बी आई, यह जो बैंक है पहले 2020 से पहले इसमें आपको यहाँ पे खाते में जो आपको न्यूनतम बैलेंस को मेंटेन करना पड़ता था। यानी आप 2020 से पहले इसमें जानते होंगे कि आपको यहाँ पे अगर आपने खाता ओपन किया होगा इससे पहले तो आपको पता होगा कि इसमें आपको यहाँ पे तीन हज़ार, दो हज़ार या तो एक हज़ार रुपये आपको मेंटेन करना पड़ता था। लेकिन अभी जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 2020 से ये जो बैंक है यहाँ पे मिनिमम बैलेंस जो भी मेंटेन करना तो वो यहाँ पे सारा कुछ हटा दिया है, ठीक है। यानी आप अपने खाते को जो जीरो बैलेंस पे ओपन कर सकते हैं और अपने खाते में जीरो बैलेंस आप पैसा नहीं भी रखते तो भी इसमें कोई भी पेनल्टी नहीं देना पड़ता है, ठीक है। यानी मैं आपको सीधा सीधा बताऊँ तो यह बैंक है जीरो बैलेंस एक अकाउंट है, ठीक है। इसमें आपको यहाँ पे पैसा नहीं भी रखेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन 2020 से पहले इस बैंक में भी आपको यहाँ पे जो है मिनिमम बैलेंस आपको रखना पड़ता था। यानी जो है मेट्रो सिटी से अगर आप यहाँ पे खाता को ओपन करते तो इसमें तीन हज़ार, शहरी क्षेत्र के लिए दो हज़ार और ग्रामीण क्षेत्र के लिए एक हज़ार आपको यहाँ पे मेंटेन करना पड़ता था। लेकिन अभी जो है फिलहाल में इस बैंक में कोई भी यहाँ पे जो है पेनल्टी नहीं लगता क्योंकि इसमें मेंटेन ही नहीं होता है। तो ये था यहाँ पे चार बैंक जो कि मैंने आपको यहाँ पे सारा कुछ बता दिया। वैसे भी और भी यहाँ पे कई सारे बैंक है, जैसे कि एक्सिस बैंक है, कोटक महिंद्रा भी है, और भी यहाँ पे बहुत सारे बैंक है जिसमें कि अगर आप यहाँ पे खाता को ओपन करते हैं इसमें आपको यहाँ पे बैलेंस को मेंटेन करना पड़ता है। अगर आपको इसके भी बारे में जानना है तो नीचे मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे पूरा डेडिकेटेड भी एक वीडियो बना के डाल दूंगा, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना और साथ ही साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।